और ऐसे समय में माननीय तेजस्वी जी मछली खाते हुए नज़र आते हैं तो ये उनकी श्रद्धा हो सकती है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी, अरे आप खाइए कुछ भी, लेकिन मन से आप विचार कम से कम अच्छा रखिए, आपके कार्य आपके कम से कम अच्छे दिखने चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि तेजस्वी जी के पास कोई विज़न की बहुत कमी है, उनको जो मौका मिला था उसमें वो कुछ करके नहीं दिखा पाए और आज भी मात्र वो अपने और अपने परिवार के भ्रष्टाचार को बचाने में लगे हुए हैं। उनकी कोई दूरदर्शिता नहीं है कि बिहार के लिए उनके क्या सपने होने चाहिए। बस उनकी पार्टी का एकमात्र उद्देश्य यही है कि सनातनियों को गाली दो, सनात हमारे हिंदू देवी देवताओं का इस संस्कृति पर प्रहार करते जाओ और और माता जी का आशीर्वाद और जो उनको मानने वाले लोग हैं, जो यहाँ की जनता है, वह तय कर देगी इस चुनाव में कि कौन ज़ीरो पर आउट हो रहा है।
वाले हैं।
सनातन को नहीं मानने वाले, सनातन को गाली देने वालों का क्या हश्र होता है, यहाँ की जनता इस चुनाव में बताने का काम करेगी।
नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं Eknews24। देखिए इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई है भाजपा की मीडिया पैनलिस्ट डॉक्टर प्रीति शेखर जी। सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, क्या कहिएगा, नवरात्र है, पावन पर्व है, हिंदू धर्म की बात करें तो धार्मिक पावन सबसे ज़्यादा अगर धार्मिक पावन पर्व कोई होता है तो नवरात्रि हिंदू धर्म माना जाता है। उसमें tejashwi yadav जो कि बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम रह चुके हैं, मुकेश सहनी भी वीआईपी सुप्रीमो रह चुके हैं, जब से वो मिले हैं महागठबंधन में तब से वो tejashwi yadav के साथ दिख भी रहे हैं। खैर ये अलग की बात है, लेकिन नवरात्र चल रहा है और मछली खाते हुए वीडियो उनका वायरल हो रहा है। तमाम दिन तीन सौ पैंसठ दिन मछली खाते वीडियो वायरल नहीं हुआ, लेकिन नवरात्र आ रहा है और वीडियो वायरल हो रहा है मछली खाते, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
आ, मैं सबसे पहले कहना चाहूँगी कि नवरात्र हमारे हिंदू सनातन संस्कृति में यह बहुत ही पावन पर्व माना जाता है, जहाँ पर लोग तो फलाहार तक करते हैं और निराहार भी रहते हैं। कई लोग तो सिर्फ जल पर इसकी उपासना करते हैं, माँ दुर्गा की आराधना करते हैं। तो इस पवित्र माह में हिंदुओं की ऐसी परंपरा रही है, ऐसा उनका एक कह सकते हैं कि इस पर्व में सब लोग एक नियम धर्म का पालन करते हैं। और ऐसे समय में माननीय तेजस्वी जी मछली खाते हुए नज़र आते हैं तो ये उनकी श्रद्धा हो सकती है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी, अरे आप खाइए कुछ भी, लेकिन मन से आप विचार कम से कम अच्छा रखिए, आपके कार्य आपके कम से कम अच्छे दिखने चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि तेजस्वी जी के पास कोई विज़न की बहुत कमी है, उनको जो मौका मिला था उसमें वो कुछ करके नहीं दिखा पाए और आज भी मात्र वो अपने और अपने परिवार के भ्रष्टाचार को बचाने में लगे हुए हैं। उनकी कोई दूरदर्शिता नहीं है कि बिहार के लिए उनके क्या सपने होने चाहिए। बस उनकी पार्टी का एकमात्र उद्देश्य यही है कि सनातनियों को गाली दो, सनात हमारे हिंदू देवी देवताओं का इस संस्कृति पर प्रहार करते जाओ और बस लैंडिंग करके अपने परिवार के सदस्यों को चुनावी मैदान में उतार दो। बस इसी कॉन्सेप्ट पर भी राष्ट्रीय जनता दल चल रही है।
चलिए एक सवाल हम लेंगे कि आ, हम अक्सर ये सवाल भी करते हैं, राजद कोटे से ही शिक्षा मंत्री बने चंद्रशेखर, जो कि रामचरितमानस को लेकर उल्टे सीधे बयान देते नजर आए थे। राजद कोटे से ही अब्दुल बारी सिद्दीकी भी महिलाओं के श्रृंगार को लेकर उन्होंने अभद्र टिप्पणियां दी थी। उसके बाद मनोज झा भी हिंदू धर्म को लेकर बयान देते हैं। नेता प्रतिपक्ष हाल के ही tejashwi yadav ने भी कहा था कि बुखार लगेगी तो अस्पताल जाओगे या मंदिर जाओगे, अयोध्या के राम मंदिर को लेकर उन्होंने कहा था। तो राजद कोटे के बयान जो है वो सनातन धर्म के लिए इतने गहरे और इतने कड़वे क्यों होते हैं?
देखिए, सभी पार्टियां अपने अपने एक आइडियोलॉजी पर चलती है और राष्ट्रीय जनता दल ने हमेशा तुष्टीकरण के राह को अपनाया है। राष्ट्रीय जनता दल तो वो स्वयं से कहते थे कि हम माई हमारा माई समीकरण बहुत मजबूत है, मतलब मुस्लिम और यादव समीकरण। दूसरी तरफ वो कहा करते थे कि भूरा बाल साफ करो, मतलब कि भूमिहार, राजपूत, ब्राह्मण और लाला। तो इस ढंग से वो उनकी जो संस्कृति रही है, उनकी जो कार्यप्रणाली रही है, वो आपस में जातियों को लड़ाने की रही है, आपस में धर्म को मानने वाले लोगों को लड़ाने की रही है। इसलिए उनके ही अनुयायी उनके नेता हैं, उनके बेटे हैं, उनके उनका परिवार है। तो इसीलिए आप देखते हो कि राष्ट्रीय जनता दल के सभी नेताओं के मुख से आप सनातन को गाली देते हुए सुन लेंगे, आप हमारे हिंदू देवी देवताओं का अपमान करते हुए सुन लेंगे, आप महिलाओं के चरित्र पर उंगलियां उठाते हुए सुन लेंगे। वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति है कि वसुधैव कुटुंबकम, यहाँ पर हम लोग राष्ट्रवाद के रास्ते पर आगे बढ़ते हैं और राष्ट्रवाद यानी कि हमारा राष्ट्र प्रथम, नेशन फर्स्ट, इस भाव से हम लोग काम करते हैं। और उस नेशन जो कि माँ भारत, जिसे हम माँ की संज्ञा देते हैं, उस माँ की संतान महिला, उनको हम सम्मान देते हैं। हम यहाँ के जो एक रीढ़ हैं, यहाँ के जो युवा हैं, उसको हम सम्मान देते हैं और यहाँ के अन्नदाता किसान, हम उनके लिए हम कार्य करते हैं। यह भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति है।
चलिए एक आखिरी सवाल प्रीति जी आपसे लेंगे कि लोकसभा चुनाव नजदीक है, हर पार्टियां अगर कोई सनातन धर्म के विरुद्ध है या फिर कोई मुसलमान के विरुद्ध है, वो लोग दिखावे में भी काम करती हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव है, दिखावा करना भी जरूरी है। लेकिन यहाँ पर जो नवरात्र में मछली खाते हुए वीडियो वायरल हो रहा है, वो तो साफ तौर पर लग रहा है कि आप फिर से मजाक ही उड़ा रहे हैं हिंदू धर्म का। तो क्या इससे उनके लोकसभा चुनाव जीतने पर महागठबंधन का असर पड़ेगा?
अब माता रानी इसका न्याय करेंगी कि कौन उनको मानने वाले हैं, कौन नहीं मानने वाले हैं। और माता जी का आशीर्वाद और जो उनको मानने वाले लोग हैं, जो यहाँ की जनता है, वह तय कर देगी इस चुनाव में कि कौन ज़ीरो पर आउट हो रहा है। सनातन को नहीं मानने वाले, सनातन को गाली देने वालों का क्या हश्र होता है, यहाँ की जनता इस चुनाव में बताने का काम करेगी। बस सब्र रखिए, वेट एंड वॉच, मैं यही कहना चाहूँगी।
तो देख सकते हैं इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई थी भाजपा के ही मीडिया पैनलिस्ट प्रीति शेखर जी। हमने इनसे बातचीत की, लगातार हम बने हुए हैं, आपको खबरें दिखा रहे हैं कि जिस तरीके से tejashwi yadav और मुकेश सहनी का मछली खाते हुए वीडियो वो भी नवरात्र के पहले दिन में ही वायरल हो गया है। अब देखना ये होगा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में क्या हिंदू धर्म, जिसको लेकर महागठबंधन की सारी पार्टियां आपने सुनी होगी, हम ऐसे ही बातें में नहीं कह रहे, आपने इतिहास भी पढ़ा होगा, आपको पता होगा बेशक कि हिंदू धर्म को लेकर किस तरीके के बयान उधर से दिए जाते हैं और ख़ासतौर पर हिंदू धर्म को ठेस पहुंचाने के लिए मछली खाना नवरात्र में तो काफ़ी है ही। अब देखना ये होगा कि इसका अंजाम इन्हें लोकसभा चुनाव में भुगतना पड़ सकता है या नहीं। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के साथ बने रहे। धन्यवाद।